Welcome back my dear kids. How are you? I hope you all are fine. Today we are going to start another chapter of our science book by Brain Root series. हमारी बुक का नाम है साइंस पार्क क्लास वन और आज हम चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है अप इन द स्काई. आज हम उन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे जिन्हें हम कहाँ देखते हैं, आसमान में देखते हैं। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। In this chapter you will learn, इस चैप्टर में आप क्या पढ़ेंगे? आप पढ़ेंगे सन के बारे में, मून और स्टार के बारे में, और आप पढ़ेंगे गोइंग टू द मून, चाँद पर कैसे जाते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। Before we start we have to do warm up exercise. हम एक वार्म अप एक्सरसाइज करेंगे। Write D for the things you see in the sky during the day and N for the things you see at the night. यहाँ पे तीन पिक्चर्स बनी हुई हैं। आपको ये बताना है कि जोन सी चीज़ आप आसमान में दिन में देखते हैं उसके लिए आप डी लिखेंगे और जो चीज़ आप रात को देखते हैं उसके लिए आप एन लिखेंगे। जैसे पहली पिक्चर है मून की। मून कब देखते हैं आप, डे टाइम में या नाइट टाइम में? बताइए जल्दी। Yes, you are right, moon हम देखते हैं रात में, तो आप यहाँ पे लिखेंगे एन। इसी तरह नेक्स्ट पिक्चर है हमारी सन की। सन हम कब देखते हैं स्काई में, डे टाइम में या नाइट टाइम में? सन हम देखते हैं डे टाइम में, तो हम सन के नीचे लिखेंगे डी। नेक्स्ट पिक्चर आप खुद समझेंगे और लिखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना chapter. We see the sun, the moon and the star in the sky. आसमान में हम क्या देखते हैं? हम स्टार्स को देखते हैं, सूरज को देखते हैं और चंदा मामा को देखते हैं। Now we will learn about sun. अब हम सूरज के बारे में पढ़ेंगे। The sun is a hot ball of fire. Sun क्या है? आग की एक बहुत बड़ी गर्म बॉल है, गेंद है। It shines during the day. सूरज कब चमकता है? दिन के टाइम में। It gives us heat and light. वो हमें क्या देता है? हीट और लाइट, रोशनी देता है और गर्माही देता है। The sun makes the day warm and bright. Sun दिनों को क्या बनाता है? गर्म और ब्राइट बनाता है। All living things need sunlight, it helps them to grow. सभी लिविंग थिंग्स को सूरज की रोशनी की ज़रूरत पड़ती है। क्यों पड़ती है? ताकि वो ग्रो कर सके, बढ़ सके।
The sun rises every morning in the east. सूरज रोज उगता है दिन के समय सुबह सुबह। कहाँ से? ईस्ट। ईस्ट मतलब पूरब दिशा से। हमारी फोर डायरेक्शंस होती हैं, कौन कौन सी? East, west, north, south. It brings us the day. जब सूरज उगता है तो क्या निकलता है? दिन निकलता है, एक नया दिन आता है। The sun sets every evening in the west. और रोज शाम को सूरज छिप जाता है। कौन सी डायरेक्शन में? वेस्ट डायरेक्शन में। It brings us the night. और जब सूरज छिप जाता है तो क्या होती है? रात होती है। Now we will learn about moon and star. अब हम चाँद और तारे के बारे में पढ़ेंगे। At night you see the moon and the stars in the night. रात को आसमान में आप क्या देखते हैं? चंदा मामा और चमचमाते तारे। The stars are very far from us. तारे हमसे बहुत दूर हैं। हम धरती पर हैं और तारे कहाँ हैं? आसमान में। वो हमसे बहुत दूर है। That is why they look so small. इसीलिए वो बहुत छोटे चमकते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमसे बहुत दूर है। But they are very big in size. लेकिन वो क्या है? साइज में बहुत बड़े हैं। हमें छोटे इसलिए चमकते हैं क्योंकि वो हमसे बहुत दूर है। The moon seems to change its shapes every night. हर रात को चाँद अपना आकार बदलता है। कभी आप पूरा चाँद देखते हैं, कभी आधा चाँद देखते हैं, कभी बहुत पतली सी एक लाइन होती है चाँद की। तो आपने देखा कि चाँद हर रात अपना आकार बदलता है। Sometimes we can not see the moon at all. और कभी-कभी हमें चंदा मामा देखने को नहीं मिलते। This is called the new moon. और उसे हम क्या कहते हैं? न्यू मून कहते हैं। Then each following day the moon seems to grow. और न्यू मून के बाद क्या होता है? हर रात मून थोड़ा-थोड़ा बढ़ता है, अपना आकार बढ़ाता है। कौन? चंदा मामा। डू यू नो, क्या आप जानते हैं? The moon is much much smaller than the sun. सूरज से बहुत बहुत छोटा है। कौन? मून, चंदा मामा। After two week we can see the full round shape of the moon. This is called full moon. और न्यू मून के बाद दो वीक्स बाद, दो हफ्तों बाद हमें क्या देखने को मिलता है? फुल मून, पूरा चाँद।
Now we will going to the moon. तो चलिए अब मैं आपको मून पे ले जाती हूँ। The moon is very far from us. चांद हमसे बहुत दूर है। The vast sky where we can see the sun, moon and the star is known as space. जहाँ पर हम क्या देख सकते हैं? सूरज, चांद, सितारे, उसे हम कहते हैं space. People have to travel in a special vehicle called a rocket or spacecraft to go to the space and the moon. Space को कहते हैं अंतरिक्ष। अंतरिक्ष पे जाने के लिए लोग क्या इस्तेमाल करते हैं? रॉकेट और स्पेसक्राफ्ट। इसके द्वारा लोग कहाँ जाते हैं? चांद पर जाते हैं। A person who travels in space is called an astronaut. जो इंसान अंतरिक्ष पे जाता है उसे हम क्या कहते हैं? एस्ट्रोनॉट कहते हैं। They have to wear a special dress called space suit. और एस्ट्रोनॉट को क्या पहनना पड़ता है? एक स्पेशल ड्रेस जिसे हम स्पेस सूट कहते हैं। ये पहनकर वो कहाँ जाते हैं? अंतरिक्ष पर जाते हैं। डू you know, क्या आप जानते हैं? The first living things to travel to space was a female dog named Laika. आपको पता है पहला लिविंग थिंग्स जो क्या था? एक डॉग, फीमेल डॉग, जो कहाँ गई थी? स्पेस पे गई थी, अंतरिक्ष पे गई थी। उसका नाम था Laika. Now next, the first astronaut to set his foot on the moon was Neil Armstrong of the USA. और पहला इंसान जिसने चांद पर अपना पैर रखा था वो कौन था? उनका नाम था नील आर्मस्ट्रॉन्ग। वो कहाँ के थे? यूएसए के थे। Now time to test your skill. Answer in one word. अब हम आपका एक छोटा सा टेस्ट लेंगे। तो आपको कुछ क्वेश्चंस हैं, उसका आंसर वन वर्ड में देना है। This is the brightest thing in the sky during the day. ये एक बहुत ब्राइटेस्ट थिंग है, मतलब चमचमाती चीज़ है जिसे आप दिन में देखते हैं आसमान में। वो क्या है? वो है sun, S U N, sun. Next, the sun sets in this direction. इस डायरेक्शन में सूरज छिपता है। कौन सी डायरेक्शन में? West, W E S T, west. Next three you will do by yourself. Now time to go in flashback.
During the day you can see the sun in the sky. दिन के समय आप आसमान में क्या देखते हैं? सूर्य को देखते हैं। The sun give us heat and light. सूरज हमें गर्माही और रोशनी देता है। The sun rises in the east and set in the west. Suraj east से निकलता है और वेस्ट में छिप जाता है। You can see the moon and the stars in the sky at night. और रात को आप आसमान में क्या देखते हैं? चांद और तारे। The shape of the moon changes every night. हर रात को चांद अपना आकार बदलता है। A person who travels in space is called an astronaut. Now time to do some exercise. Exercise 1. Tick the correct option. We see dash in the night sky. हम रात को आसमान में देखते हैं क्या? Sun, rainbow, stars, none of these. रात को आप देखते हैं स्टार्स आसमान में जो चमचमाते हैं। Next, when we look up at the night at noon we see. जब हम दोपहर के समय आसमान में ऊपर देखते हैं हमें क्या देखने को मिलता है? Rainbow, sun, moon, none of these. दोपहर के समय में हमें आसमान में देखने को मिलता है sun, S U N, sun. The dash changes its shapes every night. ये हर रात अपना आकार बदलता है। कौन बदलता है? सन, मून, स्टार्स या नन ऑफ these. तो हर रात को अपना आकार बदलता है moon. The sun appear to rise in the, सूर्य कहाँ से निकलता है? वेस्ट, साउथ, नॉर्थ या ईस्ट से? सूरज निकलता है ईस्ट से। Next exercise, choose the correct answer and fill in the blanks. आपको सही आंसर को चूज करना है और खाली स्थान को भरना है। The dash gives us heat and light. हमें हीट और लाइट कौन देता है? सन या मून? तो करेक्ट आंसर है सन। तो हम यहाँ पे लिखेंगे S U N, sun. The sun sets in the, sun यहाँ पर छुपता है, ईस्ट में या वेस्ट में? चलिए जल्दी से बताइए। यस, यू आर राइट, सूरज छिपता है वेस्ट में। तो हम यहाँ लिखेंगे W E S T, west. Number 3, the shape of the moon looks dash every night. हर रात को मून का आकार हमें देखने को मिलता है, सेम या डिफरेंट? तो करेक्ट आंसर है डिफरेंट। तो हम यहाँ पे लिखेंगे D I double F E R E N T, different. Number 4, 5 and 6 you will do by yourself. Exercise C, cross the option that is not related to the picture. यहाँ पे 4 पिक्चर्स बनी हुई हैं, आपको उस ऑप्शन को क्रॉस करना है जो इन पिक्चर्स से रिलेटेड नहीं है।
पहली पिक्चर है सन की, तो उसके लिए लिखा है हॉट फायर बॉल वाटर, गरम पानी की गेंद। क्या ये सही है? चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है। नेक्स्ट पिक्चर है सन की। सन के लिए क्या लिखा है? Light night square. Next picture है स्टार की और स्टार के लिए है ट्विंकल वेरी फार कलरफुल। और लास्ट पिक्चर है एक एस्ट्रोनॉट की, स्पेसक्राफ्ट स्पेस सूट फ्लावर। तो इसके लिए आपको बताना है इन स्टेटमेंट में क्या गलत है। तो सन हॉट भी है, फायर बॉल भी है, वाटर नहीं है। नेक्स्ट पिक्चर है मून और मून के लिए उन्होंने क्या लिखा है? लाइट, लाइट देता है हमें, नाइट रात को चमकता है, स्क्वायर वो स्क्वायर शेप का होता है नहीं, तो हमने इसमें स्क्वायर को कट कर दिया। Next two you will do by yourself. Now exercise D, answer the following questions. अब कुछ क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। My dear kids, you have to learn your chapter once again and you have to give all the answer of following questions by yourself. So in this video we have learned about sun, moon and star. हमने सूरज, चांद और तारों के बारे में इस वीडियो में पढ़ा। I hope you like this video. Stay tuned for next video. Till then, take care. Bye bye.